आज मोबाइल हर व्यक्ति की जरूरत बन गया। इसके बिना आज के डिजिटल युग में रह पाना अब संभव नहीं। मोबाइल के बिना सरकारी योजनाओं का लाभ उठाना काफी मुश्किल है। छात्र हो या मजदूर, रेडी वाला हो या ठेले वाला, दुकानदार हो या कोई आम व्यक्ति, हर किसी को मोबाइल चाहिए। ऐसे में जियो, एयरटेल या वोडाफोन जैसी निजी कंपनियों ने गत तीन जुलाई से मोबाइल रिचार्ज की कीमतों में करीब 10 से 25 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी कर दी, जिसके चलते लोगों को एक बार फिर सरकारी कंपनी BSNL यानी भारत संचार निगम लिमिटेड की याद आने लगी। निजी कंपनियों के मोबाइल रिचार्ज की रेट बढ़ाने से आम लोग परेशान हैं, खासकर निम्न आय वर्ग के लोग। ऐसे में मोबाइल उपभोक्ताओं का अब सस्ता प्लान देने वाली सरकारी कंपनी BSNL की ओर रुख कर रहे हैं, जिसके चलते इन दिनों BSNL के कार्यालय में अपना नंबर पोर्ट कराने वालों लोगों की भीड़ जुटती नजर आ रही है। बताया जा रहा है कि इनमें से निम्न और मध्य वर्ग के लोगों की संख्या काफी अधिक है। BSNL के अधिकारियों की माने तो जुलाई माह में BSNL में अपना नंबर पोर्ट कराने और नए सिम लेने वालों की संख्या कई गुना बढ़ी है। बताया जा रहा है कि BSNL अन्य कंपनियों के मुकाबले ग्राहकों को काफी बेहतर प्लान दे रहे हैं, इससे लोगों का झुकाव इसकी ओर बढ़ रहा है। निजी कंपनियों के मोबाइल रिचार्ज प्लान की रेट बढ़ाने से BSNL के यूजर्स की संख्या लगातार बढ़ रही है। उदाहरण के तौर पर हम आपको समझाते हैं कि जैसे एक वर्ष वाली विभिन्न कंपनियों के रिचार्ज प्लान जिसमें असीमित कॉलिंग सुविधा के साथ प्रतिदिन दो जीबी डेटा और 100 एसएमएस मुफ्त मिलता है। इस प्लान को जब BSNL दो हजार तीन सौ निन्यानवे में दे रही है तो वहीं इस प्लान को जियो और एयरटेल तीन हजार पाँच सौ निन्यानवे में दे रही है, तो वहीं वोडाफोन आइडिया इसे तीन हजार चार सौ निन्यानवे में अपने उपभोक्ताओं को उपलब्ध करा रही है। बताया जा रहा है कि निजी कंपनियों के टैरिफ प्लान की रेट बढ़ने से भारी संख्या में लोग BSNL में शिफ्ट हो रहे हैं, तो कई असमंजस में भी हैं। उनका कहना है कि BSNL की सेवा ठीक नहीं है, कई स्थानों पर नेटवर्क नहीं रहता। उपभोक्ताओं का कहना है कि अगर BSNL अपनी सेवा दुरुस्त कर दे तो निजी कंपनियों की मोनोपोली समाप्त हो जाएगी, साथ ही इससे देश को बेहतर राजस्व की भी प्राप्ति होगी। भले ही देश की तीन प्रमुख टेलीकॉम कंपनियां रिलायंस, जियो, एयरटेल और वोडाफोन आइडिया ने मोबाइल टैरिफ में भारी बढ़ोतरी कर दी, इसके चलते महंगाई से जूझ रहे लो आम लोगों को परेशानी बढ़ गई, लेकिन सरकारी और टेलीकॉम रेगुलेटर ट्राई इस मामले में हस्तक्षेप करने का कोई इरादा नहीं दिख रहा। अधिकारियों का मानना है कि हालिया बढ़ोतरी के बावजूद भारत ने में मोबाइल टैरिफ अब दुनिया में सबसे सस्ता है। हालांकि अधिकारी चाहते हैं कि टेलीकॉम कंपनियां अपनी सेवाओं की क्वालिटी पर अधिक ध्यान दें। टेलीकॉम कंपनियां टैरिफ फिक्स करने के लिए स्वतंत्र है, लेकिन उन्होंने उपभोक्ताओं को अच्छी गुणवत्ता वाली सेवा उपलब्ध करानी होगी।
कॉल ड्रॉप की बढ़ती घटनाओं के कारण सेवा की गुणवत्ता में सुधार ट्राई की सर्वोच्च प्राथमिकता रही है। वहीं विशेषज्ञों का मानना है कि इससे शहरी भारत में टेलीकॉम सर्विसेज पर खर्च वित्त वर्ष 2025 में घरेलू व्यय का 2.8 प्रतिशत हो जाएगा तो वित्त वर्ष 2024 में 2.7 प्रतिशत था। ग्रामीण परिवारों के लिए वह 4.4 प्रतिशत से बढ़कर 4.7 प्रतिशत हो जाएगा। अधिकारियों और एनालिस्ट का तो ये भी कहना है कि बढ़ोतरी बहुत ज़्यादा नहीं है। बताया जा रहा है कि टेलीकॉम कंपनियों ने प्रति यूजर औसतन राजस्व बढ़ाने के लिए टैरिफ में बढ़ोतरी की है। उन्होंने महंगाई 5G स्पेक्ट्रम खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे चुकाए हैं, लेकिन अभी तक बहुत कम मोनेटाइजेशन हुआ है। वहीं विशेषज्ञों का मानना है कि इससे शहरी भारत में टेलीकॉम सर्विसेज पर खर्च प्रति वर्ष 2025 में घरेलू व्यय का 2.8 प्रतिशत हो जाएगा, जो वित्त वर्ष 2024 में 2.7 प्रतिशत था। ग्रामीण परिवारों के लिए यह 4.5 प्रतिशत से बढ़कर 4.7 प्रतिशत हो जाएगा। अधिकारियों और का कहना है कि यह बढ़ोतरी बहुत ज़्यादा नहीं है। बताया जा रहा है कि टेलीकॉम कंपनियों ने प्रति यूजर औसतन राजस्व बढ़ाने के लिए टैरिफ में बढ़ोतरी की है। उन्होंने महंगे 5G खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे चुकाए हैं, लेकिन अभी तक बहुत कम मोनेटाइजेशन हुआ है। ये विशेषज्ञों से पता चला है कि टैरिफ में तेरह प्रतिशत वृद्धि मध्यम है और घरेलू खर्च का इस पर ज़्यादा असर न होने की संभावना नहीं है। ये नवंबर 2021 के बाद मोबाइल टैरिफ में पहली बड़ी बढ़ोतरी है। बताते चले कि एक्स पर यूजर्स BSNL की तारीफ करते हुए इसे बेहतर विकल्प के रूप में पेश कर रहे हैं। कई पोस्ट में ये जानकारी दी जा रही है कि लाखों लोगों ने BSNL में अपने सिम पोर्ट करवा लिए हैं। कुछ यूजर्स BSNL के प्लान की तुलना प्राइवेट कंपनियों के प्लान से कर रहे हैं और BSNL को अधिक किफ़ायती और लाभकारी बता रहे हैं। वहीं सोशल मीडिया पर जियो और अंबानी परिवार को लेकर भी कई मीम्स देखने को मिल रहे हैं, जो एक साथ की गई टैरिफ में वृद्धि को लेकर सोशल मीडिया में ज़्यादातर वायरल हो रहे हैं, जिनमें लोग अंबानी परिवार के सबसे छोटे बेटे अनंत की शादी का खर्चा यूजर्स से वसूलने की बात कहते नजर आ रहे हैं। हालांकि Janta Darbar News इसकी पुष्टि नहीं करता है। एक साथ टैरिफ में वृद्धि के कारण लोगों में काफ़ी असंतोष भी देखने को मिल रहा है। लोग वह सोशल मीडिया पर अपना गुस्सा जाहिर करते रहे। सोशल मीडिया पर हैशटैग बॉयकॉट जियो ट्रेंड कर रहा है, जहां लोगों देश की तीन प्रमुख टेलीकॉम कंपनियों के खिलाफ नाराजगी जता रहे हैं। इसके साथ ही कई यूजर्स BSNL को अपनाने की बात कर रहे हैं, जिसमें हैशटैग BSNL पर घर वापसी ट्रेंड कर रहा है। अब तक इस हैशटैग के साथ लाखों से ज़्यादा लोग पोस्ट कर चुके हैं। प्राइवेट कंपनियों के इस बढ़े हुए दामों के कारण अब लोग सस्ता और किफ़ायती विकल्प तलाश रहे हैं। BSNL के पास उपभोक्ताओं के लिए कई किफ़ायती प्लान देखने को मिल रहे हैं।